Hello Jharkhand, welcome to Learners Garage Education. आज के इस क्लास का टॉपिक है जनरल साइंस क्वेश्चन, वीडियो का पार्ट नंबर 28 में। आपको ये इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिया गया था कि JSSC एक्साइज कांस्टेबल का ऑफिशियल पेपर को आज की क्लास में डिस्कस करने वाला हूं। तो प्रस्तुत है एक्साइज कांस्टेबल 2019 का ऑफिशियल पेपर और इस क्लास में सिर्फ और सिर्फ जनरल साइंस के क्वेश्चन यहाँ पे लिया गया है। अलग अलग टॉपिक का जो होगा उसको अलग लेक्चर में आपको देखने को मिलेगा। ये लेक्चर आपको JSSC CGL, पीजीटी के एग्जाम में फायदा पहुंचाएगा। पीजीटी में पेपर वन आपका बनेगा, सीजीएल में पेपर थ्री बनता है, वहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चन बनेगा। एक्साइज में आप लोग का JSSC एक्साइज का पेपर थ्री बनता है, ध्यान से देखिएगा सारा, वहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चन आपका बनेगा। तो JSSC के अलग अलग एग्जाम में यह लेक्चर काफ़ी ज़्यादा फ्रूटफुल होता है और आप लोग उतना ज़्यादा कन्फ्यूजन मत रखिए। कोई एक बोर्ड है वह कि सब जितने भी एग्जाम कंडक्ट करा रही है उसका प्रीवियस ईयर आपको देख लेना चाहिए, एग्जामिनेशन में काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर 28। बाकी पीडीएफ अगर चाहिए होगा तो टेलीग्राम से डाउनलोड कर लें। क्विज के लिए आप लोग जरूर कनेक्ट रहें। JSSC का अलग अलग एग्जाम यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और करंट अफेयर वगैरह सारा आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव क्विज जो है से दिया जाता है। मोर देन 750 मेंबर आपको वहाँ पे कनेक्टेड है, तो आप भी वहाँ पे कनेक्ट रख के आप फायदा उठा सकते हैं। सारा फ्री ऑफ कॉस्ट है। Then let's get up part 28 JSSC ExciseConstableOfficialPaper 2019 for general science. और क्वेश्चन देख लीजिएगा, यहाँ तो आप लोग पता होगा एक्साइज कांस्टेबल 10+2 लेवल का एग्जाम है। एस एस जो सीजीएल वगैरह है उसमें लेवल थोड़ा सा हाई करके क्वेश्चन पूछते हैं, तो क्वेश्चन के साथ साथ जो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन दूंगा उसको आप लोग ध्यान दीजिएगा ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, echo is cause due to, प्रतिध्वनि का नाम आप लोग सुने होंगे, किसके कारण हो, होता है? रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, रेयरफैक्शन या फिर नन ऑफ this. सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कि परावर्तन हो जाएगा। तो ध्वनि का परावर्तन के चलते जो है से इको आप लोग सुनते हैं। अब ये इको फेनोमेना होता क्या है आइए समझाते हैं। सॉरी, फेनोमेनन होता क्या है आइए समझाते हैं। जैसे मान लेते हैं कोई एक ऑब्जर्वर यहाँ से कोई चीज़ यह बोला, तो मान लेते हैं यहाँ कि कोई ऑब्स्टेकल है, जैसे कि ऑब्स्टेकल मतलब चट्टान बोल दें या फिर माउंटेन वगैरह होगा, तो यहाँ से इसका साउंड गया और उसके बाद वहाँ से साउंड लौट कर आया, तो साउंड गया और लौट कर आया, तो यह जो है अपना ध्वनि खुद सुन लिया ना, तो इसको बोलते हैं प्रतिध्वनि। समझ गए? तो यही होता है इको। पॉइंट नंबर सेकंड याद रखें कि जो सोर्स से, या जो सोर्स यहाँ ऑब्जर्वर दिख रहा है वहाँ से कोई ऑब्स्टिकल है, तो अगर प्रतिध्वनि सुनना है तो उसका डिस्टेंस कम से कम 17 मीटर होना चाहिए। उससे अगर कम डिस्टेंस है तो आप लोग अपना प्रतिध्वनि को सुन नहीं पाएंगे। अगर इसको फीट में कन्वर्ट किया जाए तो कितना होगा बता सकते हैं? अगर एग्जामिनर का माथा खराब हुआ तो इसको फीट में आप लोग को डाल के दे सकता है। जैसे कि आप लोग को जस्ट एग्जांपल बताएं तो पारसनाथ जो चोटी है उसकी ऊंचाई कितना है, 1365 मीटर, तो उसको अलग अलग एग्जाम में देखिएगा 4431 फीट में आपको आंसर जो है से पूछा हुआ है। जरा कन्वर्ट करके बताइए तो कि 17 मीटर जो है फीट में कितना होगा। आंसर इसका ए हो गया। बाकी यहाँ पे साउंड रिलेटेड चीज़ आया है तो कुछ कुछ चीज़ मैं बता देता हूँ, ध्यान समझिएगा। जैसे कि साउंड जो है से एक लॉन्गिट्यूडनल वेव का एग्जाम्पल है, आपको पता होगा।
दूसरा, इसको जो है से ट्रेवल करने के लिए कोई ना कोई मीडियम की आवश्यकता होती है होती है। वैक्यूम में जो है से साउंड ट्रेवल नहीं कर सकता है, ये point number second. Next point देखिए कि साउंड का स्पीड जो है सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा सॉलिड में, आफ्टर दैट लिक्विड में और उसके बाद गैस में। तो अगर ऑर्डर में लगाने के लिए आ जाए तो याद देखिएगा सॉलिड में सबसे ज़्यादा होता है, ठोस में, द्रव में उससे कम और गैस में सबसे कम होता है, जो कि आप लोग का एयर वगैरह है। इसको आइडिया जरूर रखें। और सबसे ज़्यादा अगर स्पीड ऑफ साउंड के बारे में, स्पीड ऑफ साउंड के बारे में बात कीजिएगा तो स्टील अगर होगा तो ऑप्शन लगा लीजिएगा, स्टील में स्पीड ऑफ साउंड बहुत ज़्यादा होता है। थोड़ा सा इरेज करते हैं और पुनः कुछ बारे में बात करते हैं। जैसे मैं गैस के बारे में आपने चर्चा किया था तो टेम्परेचर जैसे जैसे इंक्रीज वगैरह करता है स्पीड ऑफ साउंड जो है से बढ़ते रहता है। जैसे अगर मान लेते हैं कि नॉर्मल टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस पर बात करें तो स्पीड ऑफ साउंड 332 मीटर पर सेकंड लिया जाता है, 332 मीटर पर सेकंड। वहीं पे अगर टेम्परेचर जो है रूम टेम्परेचर तक पहुंच जाता है, यानी कि लगभग रूम टेम्परेचर कितना होता है 27 डिग्री सेल्सियस, उसको रूम टेम्परेचर बोलते हैं। तो इतना डिग्री सेल्सियस पर जो है स्पीड ऑफ साउंड तीन साउंड तीन सौ चौवालीस मीटर पर सेकंड होता है। ध्यान रखिएगा, न्यूमेरिकल्स वगैरह में आपको दे सकते हैं। तो इस सब चीज़ के बारे में आप लोग आइडिया जरूर रखें। बाकी जो लाउडनेस ऑफ साउंड वगैरह होता है वो प्रेशर पर डिपेंड नहीं करता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, प्रेशर पर डिपेंड नहीं करता है लाउडनेस ऑफ साउंड। चलिए सारा चीज़ को ध्यान से देख लें। ये एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। Which of the following tissues is responsible for storing fats, जो आप लोगों ने थंबनेल में क्वेश्चन देखा था वही क्वेश्चन है, एक बहुत अच्छा क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन अब अच्छा है। Which of the following tissues is responsible for storing fats, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा ऊतक है जो कि वसा के भंडारण के लिए प्रयोग में लाया जाता है। कार्टिलेज, उपास्थि, एरियोलर टिश्यू यानी कि त्वचा गतिका ऊतक, एडिपोज टिश्यू यानी कि वसा ऊतक, या फिर नन ऑफ दिस. अगर हिंदी वर्जन देखिएगा तो इसका आंसर तो ऐसे ही मिल जाएगा। इसको जो है एडिपोज टिश्यू के नाम से जानते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में क्या करेगा ना आपको, अगर अच्छा है मतलब वसा ऊतक उन लोग का लिखने का मन होगा तो डाल देंगे, और नहीं मन होगा तो सिर्फ और सिर्फ एडिपोज टिश्यू ही लिख देंगे, ध्यान दीजिएगा ना, क्योंकि अलग अलग बुक में देखिएगा तो एरियोलर टिश्यू को एरियोलर टिश्यू ही लिख दिया गया है, इसका हिंदी नहीं किया जाता है ताकि आप लोग जो है उसको पकड़ ना सके, समझ गए। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आंसर इसका सी हो गया। एडिपोज टिश्यू जो होता है वही जो है जिसको आप लोग वसा या वसी ऊतक के नाम से जानते हैं, वसा के भंडारण के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अब बात करते हैं कि इसका फंक्शन आखिर होता क्या है एडिपोज टिश्यू का, ध्यान समझिएगा। मान लेते हैं स्किन है, तो स्किन जो आपका जो एपिडर्मस है, एपिडर्मिस जो डर्मिस जो होता है, यानी कि जो स्किन का जो अपर लेयर होता है उसको एपिडर्मिस के नाम से जानते हैं। तो उसके नीचे जो है ना तो फैट स्टोर रहता है, फैट। तो एक तो फैट होता है एनर्जी स्टोर है, दूसरी बात है यह जो है क्यूसन के जैसा काम करता है। क्यूसन मतलब होता है गद्दा, तो गद्दा के जैसा काम करता है, यानी कि अगर बाहर से कोई जो है से प्रेशर वगैरह लगेगा या फोर्स लगेगा तो उसको एब्जॉर्ब करने का काम करता है, यानी कि फोर्स एब्जॉर्ब के जैसा काम करता है। बाहर से अगर चोट वगैरह लगे, लगे तो सेल को प्रोटेक्ट करने का काम ये वसा करता है, इसको याद रखिएगा। ओके, चलिए बाकी आंसर तो हो गया डिपोज। कार्टिलेज एक साथ देखिएगा नॉन वास्कुलर टिश्यू होता है और थोड़ा मुलायम होता है, ये ना हड्डी नहीं होता है, ये एक टिश्यू ही होता है लेकिन थोड़ा मुलायम होता है, तो लोग समझते हैं कि यह हड्डी है, एक्चुअली हड्डी नहीं होता है, इसको कंफ्यूजन मत रखिएगा ना, ठीक है। और ये भी एक सपोर्टिव टिश्यू है। एरियोलर टिश्यू भी का काम बताता हूँ थोड़ा सा। एरियोलर टिश्यू जो है इसका काम होता है आ, सेल को नोरिशमेंट करना, यानी कि उसको पोषण प्रदान करना, और सपोर्टिव टिश्यू एक तरह का सपोर्टिव प्रोवाइड कराता है। तो सारा चीज़ को ध्यान रखिएगा, ये सारे कुछ कुछ टिश्यू हैं, तो ये सब एनिमल टिश्यू के बारे में था, तो ध्यान रखें। बाकी कुछ चीज़ मैं बताता हूँ, जो ग्रुप ऑफ सेल्स होता है उसको आप लोग टिश्यू के नाम से जानते हैं। ग्रुप ऑफ सेल्स जो होता है उसी को आप लोग टिश्यू जानते हैं। ग्रुप ऑफ टिश्यू को आप लोग ऑर्गन बोलते हैं। ग्रुप ऑफ ऑर्गन को ऑर्गन सिस्टम बोला जाता है, और ग्रुप ऑफ ऑर्गन सिस्टम मिलकर पूरा आपका बॉडी बनता है। तो ये सब कुछ कहानी होता है। बाकी सेल अगर देख लीजिएगा, ये फंडामेंटल और structural and functional unit of light life होता है ना, इसको देखिएगा सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक के द्वारा इसको खोजा गया था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट को। कुछ प्लांट टिश्यू के बारे में अगर बात करिएगा तो कम से कम जाइलम और फ्लोएम याद रख लीजिएगा, इसमें बहुत क्वेश्चन आता है। जाइलम यानी कि जल जल का ट्रांसपोर्ट करता है, और फ्लोएम यानी कि यह फल का ट्रांसपोर्ट करता है एक जगह दूसरी जगह ना। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। Which of the following is responsible for producing antibodies to fight against diseases? बोला जा रहा है इनमें बॉडी में जैसे कौन सा जो है से रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि प्रतिरक्षी उत्पन्न करता है ताकि आप लोग रो, रोग से लड़ सकें। Red blood cells, white blood cells, blood platelets या फिर नन ऑफ this. ध्यान दीजिएगा इसका आंसर व्हाइट ब्लड सेल्स होगा। मुझे पता है कि इसका आंसर आपको पता होगा। व्हाइट ब्लड सेल्स ही है जो कि आपको रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करता है। इसका टाइम पीरियड ज़्यादा नहीं होता है, देखिएगा, ओके, एक दो दिन इसका लाइफ होता है। और जो रेड ब्लड सेल्स होता है उसका तो लगभग सौ दिन के आसपास, सौ से एक सौ बीस दिन के आसपास इसका टाइम पीरियड होता है, यानी कि उतना दिन तक इसका सेल जिंदा रहता है। ओके, चलते हैं ब्लड प्लेटलेट्स के बारे में देख लीजिएगा। ये भी एक, इसको आप लोग थ्रोम्बोसाइट के नाम से जानते हैं ना, इसको आप लोग थ्रोम्बोसाइट के नाम से जानते हैं। अच्छा ये बताइए कि रेड ब्लड सेल्स, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी को किस नाम से जाता है? ल्यूकोसाइट और इरिथ्रोसाइट पढ़े हैं ना, थोड़ा सा इसका नाम लिखिएगा जरा, कंफ्यूजन होगा तो दूर हो जाएगा। तो ब्लड प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट के नाम से भी जाना जाता है, तो इसको आप लोग खासकर याद रखें। व्हाइट ब्लड सेल्स जो होता है से आपको डिजीज से लड़ने में मदद करता है। बाकी रेड ब्लड सेल्स को याद रखिएगा, ये जो होता है से मुख्य रूप से इसमें हेमोग्लोबिन पाया जाता है, इसमें हेमोग्लोबिन पाया जाता है। हेमोग्लोबिन, हेमोग्लोबिन का स्पेलिंग देख लीजिएगा, आप लोग करेक्ट वर्ड में पूछ सकते हैं। तो हेमोग्लोबिन पाया जाता है और ये हेमोग्लोबिन करता क्या है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करता है एक जगह से दूसरी जगह। तो ब्लड में अगर ऑक्सीजन जो हेमोग्लोबिन का लेवल कम हो जाएगा ना, तो वहाँ से ऑक्सीजन जो है से फ्लो अच्छा से नहीं हो पाता है, तो लोगों को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। वहाँ पे एनीमिया वगैरह जो रोग होता है तो उसमें इस तरह का कुछ देखने को मिलेगा जो कि विटामिन ए की कमी से होता है। आंसर इसका देख लीजिए, व्हाइट ब्लड सेल्स होगा। सारी चीज़ को ध्यान देख लीजिएगा। बाकी जो मलेरिया का जो पैरासाइट प्लाज्मोडियम है वो आरबीसी को अफेक्ट करता है, क्योंकि बहुत चालाक होता है, उन लोग जानता है कि आरबीसी का लाइफ जो है से सौ से एक सौ बीस दिन है, डब्ल्यूबीसी में रहूँगा तो मर जाऊँगा। ओके, चलिए Which of the following is the SI unit of electric current. देखिए क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, क्या इसका एसआई यूनिट होना चाहिए इलेक्ट्रिक करंट का? वोल्ट, वाट, एम्पियर या फिर कूलम? बताइए। सही आंसर इसका एम्पियर होगा, बहुत सब कोई जानता होगा। और मैं आपको पहले बताया हूँ कि जनरल JSSc के खासकर एग्जाम पैटर्न को देखिएगा तो eight nine ten, eight nine ten का जो एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक है ना, उसका सारा आप लोग फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ जाइए, बहुत क्वेश्चन आपका बन जाएगा, क्योंकि JSSc बहुत क्वेश्चन उठाती है। ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट आपको एनसीईआरटी क्लास टेन से है, आप लोग देखिएगा तो ओके ना, तो ये सब देख लीजिएगा। ये मतलब एनसीईआरटी से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन JSSc पूछती है, तो इसीलिए एट नाइन टेन का कम से कम साइंस वगैरह आप लोग अच्छा से स्टडी कर लीजिए, आपको काफ़ी ज़्यादा फ्रूटफुल होगा। आंसर तो एम्पियर हो गया। अब चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। इससे इलेक्ट्रिक करंट के बारे में बात किया जा रहा था। इलेक्ट्रिक करंट यानी कि आई। आई क्या होता है? आई होता है क्यू बाई टी होता है, समझ गए। आई यानी कि जो rate of flow of charge होता है उसको आप लोग विद्युत धारा के नाम से जानते हैं, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट के नाम से जानते हैं। अगर इसका एसआई यूनिट लिखें क्यू का, इसका कूलम होता है और टाइम का सेकंड होता है, तो, तो कूलम पर सेकंड बन गया। तो ये कूलम जो है ये एक्चुअली में चार्ज का एसआई यूनिट है, इसको याद रखें। अगर आपसे पूछ दे कि एक एम्पियर करंट क्या होता है, इसका एसआई यूनिट जो अगर एक मतलब करंट है तो इसका एसआई यूनिट एम्पियर हुआ, तो एम्पियर को वन ए से या सॉरी ए से डिनोट किया जाता है। तो वन एम्पियर को अगर डिफाइन करने के लिए पूछ दे तो कैसे करेंगे? तो अगर किसी वायर से एक कूलम जो है से अगर चार्ज प्रवाहित होता है, तब अगर एक सेकेंड में एक कूलम चार्ज प्रवाहित होता है तब उसको वन एम्पियर करंट बोलते हैं। थोड़ा सा ना मैं भी गड़बड़ा गया, ध्यान सुनिएगा। When one coulomb of charge flows through a conductor in one second then it is called one ampere. यानी कि एक सेकेंड में अगर एक कूलम चार्ज जो है से प्रवाहित होता है तो उस धारा को आप लोग एक एम्पियर बोलेंगे। क्लियर? तो यही कुछ होता है। वाट तो आपको पता है पावर का यूनिट है और वोल्ट आपका वोल्टेज का यूनिट है, इसको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब जो न्यूमेरिकल में कुछ कुछ क्वेश्चन जो आपको आते हैं उसके लिए आपको बताता हूँ कि क्या यूज करना है। एक तो ये दोनों के लिए फॉर्मूला आपको बता दिया, I is equal to Q by T, तो इसमें भी आपको न्यूमेरिकल बन जाता है। एक जो वाट होता है इसको याद रख लीजिएगा, वाट के लिए power is equal to energy by time. Energy नहीं होगा तो देख लीजिएगा वर्क या वर्क डन भी होगा, तो दोनों लगभग सेम है। वर्क एनर्जी दोनों स्केलर क्वांटिटी यानी कि अदिश राशि है, दोनों का एसआई यूनिट जूल होता है। चलिए बाकी वोल्ट वगैरह से अगर न्यूमेरिकल पूछें तो यहाँ से V is equal to होता है डब्ल्यू बाई क्यू, यानी कि वर्क डन बाई चार्ज। तो इससे कुछ न्यूमेरिकल आपसे बन सकते हैं, तो ध्यान रखें ये सारे जितने भी क्वांटिटी यहाँ पे दिख रहे हैं, वोल्ट, वाट, एम्पियर, कूलम, सारे के सारे कैसा क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी यानी कि अदिश राशि है। ध्यान दीजिएगा, अदिश सदिश भी आपको छांटने के लिए एग्जाम में देंगे ही देंगे। ओके, चलिए चलते हैं फार्मूला को ध्यान से देख लें। आंसर इसका सी हो गया, एम्पियर। और एम्पियर जो होता है कुछ और बताता हूँ, इलेक्ट्रिक करंट अगर आप मेजर करना है आपको किसी सर्किट में तो उसके लिए आप लोग एमीटर यूज करते हैं ना, एमीटर का यूज करते हैं। और एमीटर को हमेशा आप लोग सीरीज में कन-, क-, कनेक्ट करते हैं और वोल्टेज को मेजर करने के लिए एक डिवाइस है जिसका नाम वोल्ट मीटर है और वोल्ट मीटर को हमेशा जो है से आपको पैरेलल में ऐड करना होता है, इसको याद रखिएगा सर्किट में ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे चलते हैं। Which of the following phenomena is responsible for twinkling of light. ये देखिए ये भी क्वेश्चन जो है क्लास टेन से है, डायरेक्ट क्लास टेन से पूछा गया ट्विंकलिंग ऑफ लाइट से। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ एट नाइन टेन का जनरल साइंस का मतलब जनरल साइंस मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी जितना है अच्छे से पढ़ लीजिएगा। क्लास टेन से क्वेश्चन है, which of the following phenomena is responsible for twinkling of light? Reflection, atmospheric reflection, scattering of light या फिर डिस्पर्सन। यहाँ पे ना थोड़ा सा गलत हो गया, रिफ्रैक्शन होना चाहिए ना, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, टाइपिंग मिस्टेक है, इसको सही करना पड़ेगा, हिंदी में सही है यहाँ पे। तो इनमें से कौन सा जो है जो घटना है वह जो रिस्पॉन्सिबल है तारों का चमकना के लिए। तो तारों का चमकना जो होता है वह एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के चलते होता है, यानी कि वायुमंडलीय अपवर्तन के चलते होता है, इसको ध्यान रखिएगा। ओके, तो किसके लिए हो गया यह? वायुमंडलीय अपवर्तन के चलते यह घटना आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि आप लोग ट्विंकलिंग ऑफ स्टार होते हैं, इसके पीछे तो बहुत सारा चीज़ लगता है। ओके, कि एयर में काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस वगैरह आता है, तो अमाउंट ऑफ जो लाइट होता है आपका जो आई पे पहुंचता है वो कभी कम कभी ज़्यादा होते रहता है, इसलिए जो स्टार है वो आपको ट्विंकल जो है ट्विंकलिंग जैसा लगता है, जबकि ग्रह वगैरह टिमटिमाता नहीं है। ओके, तो आपको लगेगा कि टिमटिमा रहा है, लेकिन एक्चुअली में टिमटिमाता नहीं है, आपको ऐसा प्रतीत होता है। यह होता है आपको एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के चलते, यहाँ पे मिस्टेक था। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँगा। जब मान लेते हैं कोई अगर शाइनिंग सरफेस है या मिरर वगैरह है, तो वहाँ से लाइट जो है से जाता है और फिर जब लौट के उसी मीडियम में आता है तब जाकर उसको आप लोग बोलते हैं reflection of light. Scattering of light आप लोग पढ़े होंगे कि स्केटरिंग ऑफ लाइट में क्या होता है कि लाइट जो होता है फर्स्ट ऑफ ऑल अगर पार्टिकल्स के बारे में बात कीजिएगा तो फर्स्ट ऑफ ऑल लाइट जो है से सॉरी पार्टिकल जो है से लाइट को एब्जॉर्ब करता है, उसके बाद जो इसको इमिट करना शुरू कर देता है, तो वहाँ पे वो स्केटरिंग ऑफ लाइट वगैरह होता है, पढ़े होंगे आप लोग। जैसे कि आपका जो आकाश जो है से नीला जो है से क्यों प्रतीत होता है, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय जो है से सूर्य जो है से रक्ताभ क्यों यानी कि रेडिश कलर का क्यों होता है, ये सब स्केटरिंग ऑफ लाइट के चलते होता है, तो इसको ध्यान रखें। बाकी टिंडल इफेक्ट भी स्केटरिंग ऑफ लाइट के चलते होता है, एक इंपॉर्टेंट फेनोमेनन है। डिस्पर्सन ऑफ लाइट में क्या होता है, डिस्पर्सन को आप लोग हिंदी में वर्ण विक्षेपण के नाम से जानते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आप लोग देखे होंगे कोई प्रिज्म होता है तो प्रिज्म से अगर कोई एक जो है से आपको सोर्स और लाइट जो है से व्हाइट लाइट अगर डाला जाता है तो यह सात रंगों की पट्टी में जो है से बढ़ जाता है, आपको आइडिया होगा इस तरह से कुछ होता है, सात रंगों की पट्टी बढ़ जाता है, जो कि आप लोग विबग्योर पढ़े होंगे। तो ये जो आपको देखने को मिलता है फेनोमेना वह जो है डिस्पर्सन ऑफ लाइट के चलते होता है, प्रकाश का इसको वर्ण विक्षेपण या सिंपली वर्ण विक्षेपण भी बोल, बोल सकते हैं। ओके, चलिए, अगर सोर्स अगर मोनोक्रोमेटिक होगा ना तो यहाँ पे लाइट का जो है से स्कैटरिंग वगैरह इधर से नहीं होता है ना, क्योंकि जो स्कैटरिंग सॉरी डिस्पर्सन नहीं होगा, क्योंकि डिस्पर्सन ऑफ लाइट में जो लाइट के जो सब्स्टिट्यूट कलर्स होते हैं, अलग अलग जो कलर होता है उसी का जो है अलग अलग पार्ट में जो है से वो बढ़ जाता है, तो वह मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट रहेगा तो वह कहाँ से उसका जो है से बदलेगा। ओके, इसको ध्यान रखें। आंसर इसका बी हो गया। पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, यहाँ से रिफ्लेक्शन नहीं रिफ्रैक्शन होना चाहिए।
The application of zinc over iron और steel materials to prevent them from rusting is known as, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्लास टेन से क्वेश्चन है। उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें लोहे या स्टील के वस्तु पर जंग लगने से बचाने के लिए जस्ते की परत चढ़ाई जाती है। मुझे बोलेगा तो मैं तो चैप्टर बाय चैप्टर बता दूंगा कहाँ कहाँ से आया है क्वेश्चन। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो देख लीजिए, इसको बोला जाता है कि अगर कोई मान लेते हैं कि स्टील है, क्या है स्टील, या कोई लोहा है, कोई आयरन ऑब्जेक्ट है, तो इस पर जो है से जिंक का आप लोग लेयर चढ़ा देते हैं, बोलते हैं कि जिंक भाई इस पर चढ़ जाओ। तो जिंक जो है से इस पर अगर परत इसका चढ़ जाता है तब जो है से इसको यशद लेपन यानी कि गैल्वेनाइजेशन के नाम से आप लोग जानते हैं। तो अगर स्टील या फिर बोला जाए टीन पे भी इसको चढ़ाया जाता है, क्योंकि टीन जो होता है ना, जो आप लोग टीन टीन देखें एस एन, तो टीन पर भी जो है गैल्वेनाइजेशन कर दिया जाता है। तो इस पर जैसे जिंक का पतला लेयर चढ़ा दिया जाता है तो यह कोरोजन फ्री हो जाता है, जंग इसमें नहीं लगता है, समझ गए। तो जंग से बचाने के लिए जो है इसको ऐसा काम किया जाता है, ध्यान रखिएगा। बाकी एक जंग जो वर्ड है ना, सिर्फ और सिर्फ आयरन के लिए आप लोग यूज करते हैं, बाकी सारे के लिए संक्षारण वर्ड यानी कि कोरोजन यूज किया जाता है, इसको ध्यान रखें। ओके, ब्लीचिंग वगैरह तो आप लोग जानते होंगे। एलवाइंग क्या होता है? एलवाइंग होता है कि आप लोग जब एक ऐसा प्रोसेस जिसमें दो या दो से अधिक मेटल्स या फिर नॉन मेटल को ऐड कर लेते हैं तो उसको एलवाइंग बोलते हैं। ब्लीचिंग में जो कोई चीज़ आप लोग ऐसा मतलब कोई चीज़ साफ करने का प्रोसेस है, जैसे लाइनिंग का कपड़ा हो गया या फिर कॉटन क्लॉथ वगैरह होता है, उसको ब्लीच किया जाता है, साफ किया जाता है। लुब्रिकेशन में आप लोग फ्रिक्शन, कोई कोई फ्रिक्शनल सरफेस है तो उसको जो है आप लोग क्या करते हैं, उसको ऐसे थोड़ा सा चिकना बनाते हैं, उसको लुब्रिकेशन बोलते हैं ना, ध्यान रखिएगा। तो सारा प्रोसेस को यहाँ पे बता दिया, आंसर इसका गैल्वेनाइजेशन हो गया। एग्जाम में क्वेश्चन ये भी पूछे हैं कि गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस में किस मेटल का जो है पतला लेयर को चढ़ाया जाता है, तो यह जिंक का लेयर होता है ना, इसको याद रखें। बाकी यहाँ पे जो स्टील दिख रहा है उसको याद रख सकते हैं, एपी प्लस कार्बन यानी कि आयरन प्लस कार्बन का यह एक मिश्र मिश्र धातु है। और जो स्टेनलेस स्टील होता है वो iron plus chromium plus nickel का मिश्र धातु होता है। और एक ऐसा मिश्र धातु है जो सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा गया है, उसका नाम है ब्रॉन्ज, जो कि कॉपर प्लस जिंक से मिलकर बना होता है। ये सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला मिश्र धातु है। और एक होता है आ, क्या नाम है उसका, एक है अमलगम ना। अमलगम आपसे पूछेंगे क्या होता है, तो कोई भी अगर मरकरी है, एच जी मरकरी प्लस में उसे कोई अगर मेटल ऐड कर देना तो वह अमलगम बन जाता है। तो सारा डेटा को याद रखें। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। Which of the following is not a green house gas, इनमें से कौन जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। ये भी क्वेश्चन देखिए आपको ईजी लगता है, पढ़ते पढ़ते होता क्या है ना कि आप लोग एक ही क्वेश्चन को बार बार देखते हैं तो आपको ईजी लगने लगता है। तो आपके साथ ऐसा ही हो गया, बहुत सारा क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिएगा तो हर एक कुछ जो है इजी लगेगा, जिस तरह से ये क्वेश्चन लगता है। नहीं पढ़े होते हैं, नहीं जानते हैं, इसलिए लगता है कोई चीज़ टफ है। एक्चुअली में कोई टफ है या कोई ईजी चीज़ नहीं होता है, बस फर्क इतना ही होता है कि आपको पता है या नहीं है, उसके बारे में इन्फॉर्मेशन है या नहीं है, इसी का फर्क है। तो ये क्वेश्चन आपको बहुत ईजी लगता है कि इनमें से कौन जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा गया है। नाइट्रोजन, मीथेन, वाटर वेपर या फिर नाइट्रोस ऑक्साइड। सही आंसर इसका नाइट्रोजन होगा ना, तो ध्यान रखिएगा नाइट्रोजन एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ये एक नॉन मेटल है, इसके बारे में आइडिया होगा। एटॉमिक नंबर इसका फोर्टीन होता है।
बाकी नाइट्रस ऑक्साइड, इसको लाफिंग गैस यानी कि N2 के नाम से आप लोग जानते हैं। ये जो वाटर वेपर देखने को आपको मिल रहा है, ये जो वाटर वेपर है, वाटर वेपर या और एक है आपका ओजोन, तो उसको यूएस जैसे चाहे अदर जो कंट्री हैं वह मानते ही नहीं कि ग्रीन हाउस गैस है। या तो यूएस तो मानता ही नहीं है, जैसे कि यूएस के जो पहले जो प्रेसिडेंट थे, पहले मतलब जो अभी से कुछ पहले थे डोनाल्ड ट्रंप जी, तो वो जो प्रेसिडेंट थे वो बोलते थे कि ऐसा कुछ ग्लोबल वार्मिंग जैसा चीज़ होता ही नहीं है, वो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से बाहर निकल गए थे। तो इस तरह से हरकत करते रहते हैं सब और जिन इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचाते रहते हैं। आज डेवलप कंट्री बन गए तो बोलते हैं कि ऐसा कुछ है ही नहीं। चलिए तो देख लीजिएगा इसका हरकत चलते रहता है ओके पॉलिटिक्स में। आंसर इसका नाइट्रोजन हो गया, इसके बारे में आइडिया जरूर रखेंगे, रखना है। मीथेन जो है सी एच फोर होता है, इसको मार्स गैस के नाम से जानते हैं। नेचुरल गैस का मेन कंपोनेंट होता है और नेचुरल गैस में जो मीथेन होता है वह 95% पाया जाता है, इसके बारे में आइडिया रखें। इसके साथ सी ओ टू को भी याद रख लीजिएगा, ये भी एक ग्लोबल वार्मिंग गैस है। अच्छा, अभी जो शुक्र ग्रह है वह इन्वायरमेंट सॉरी जो सोलर सिस्टम है उसमें सबसे जो है से हॉट वह है। इसका रीजन क्या है आप लोग जानते हैं? यही इसका रीजन है। पृथ्वी पर जो है धीरे धीरे टेम्परेचर जो है से बढ़ रहा है। इस फेनोमेनन को आप लोग ग्लोबल वार्मिंग के नाम से जानते हैं। तो वहाँ का जो शुक्र ग्रह है यानी कि जो वीनस प्लेनेट है उसका जो है सरफेस 95% उसका सरफेस CO2 से बना हुआ है और CO2 gas हानिकारक गैस नहीं है। ओके, हानिकारक वह तब हो जाता है, करता क्या है ना CO2 gas, यह जैसे हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है और हीट को जब ये एब्जॉर्ब कर लेता है तो वहाँ का टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो उसके चलते ऐसे प्रॉब्लम आपको होने लगता है। एक्चुअली में यह हानिकारक गैस नहीं है हमारे बॉडी के लिए, हीट हो जाता है तब जाके बहुत सारे प्रॉब्लम देखने को आ जाता है। समझ गए? बाकी चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। Which of the following is use in cars to measure distance travel? Class nine से क्वेश्चन है। ओडोमीटर, बैरोमीटर, डिस्टोमीटर या फिर स्पीडोमीटर। ध्यान रखिएगा ये जो क्वेश्चन है आपको कार वगैरह वहाँ पे पढ़िएगा तो कोई व्हीकल्स वगैरह में बोलेगा, चाहे कार बोले चाहे कुछ भी बोले, मोटरसाइकिल वगैरह बोल दे, तो वहाँ पे जो डिस्टेंस जितना ट्रेवल किया है उसका पता जो है लगाया जाता है ओडोमीटर के द्वारा। अब तो आप लोग डिजिटल वगैरह देखने को मिलता है, तो ओडोमीटर के द्वारा जो है इलेक्ट्रिकल भी अब आता है, तो ओडोमीटर जो है से डिस्टेंस ट्रेवल को मेजरमेंट कर देता है। स्पीडोमीटर क्या करता है? स्पीडोमीटर जो है से आपको बताता है कि आपका अभी जो बाइक है वह कितना रफ्तार से चल रहा है, ठीक है। तो कितना रफ्तार से आ रहे थे, तो 90 की रफ्तार से। पड़ा एक चटाक मम्मी से, नहीं कि 90 की रफ्तार से चलना क्या जरूरी है, धीरे धीरे आओ थोड़ा। <laughs> तो स्पीडोमीटर स्पीड नापेगा और ओडोमीटर डिस्टेंस नापेगा कि कितना डिस्टेंस आप लोगों ने कवर करके आया है, तो इसको ध्यान रखें। बैरोमीटर प्रेशर नापता है और डिस्टोमीटर एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको समझाता हूँ, थोड़ा इरेज करता हूँ। जैसे आप लोग का आई है, ठीक है, आप लोग का आई <laughs> सबका आई होगा, तो आई है तो आई में तो आप लोग देखे होंगे यहाँ पे कॉर्निया होता है और उसके बीच यहाँ पे रेटिना होता है, तो इसके बीच का डिस्टेंस जो मेजरमेंट करने के लिए ना, इसको आप लोग डिस्टोमीटर का यूज वगैरह करते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। ओके, बाकी रेटिना के बारे में आगे है, ध्यान रखिएगा, ये एक दृष्टि पटल इसको हिंदी में बोलते हैं। यही प्लेस होता है जहाँ पे ह्यूमन जो आई होता है उस पर जो है इमेज बनता है और इमेज यहाँ पे रियल और इन्वर्टेड बनता है। तो आपको सीधा कैसा लगता है, तो यहाँ पे बहुत सारा जो आप लोग को देखने को मिलेगा जो यहाँ पे सेल्स होते हैं ये इन्फॉर्मेशन को ब्रेन तक भेज देते हैं, वही सारे आपको इमेज को सीधा करके बताते हैं। आंसर इसका ए हो गया, ध्यान रखें। स्पीडोमीटर भी पूछ सकते हैं आपसे कभी कभी, बैरोमीटर प्रेशर को नापता है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आता है, lack of iodine causes which of the following diseases. जो लैक ऑफ आयोडीन होता है वह कौन सा डिजीज का कारण होता है, यानी कि आयोडीन कमी से कौन सा रोग हो सकता है? हाइपोकैल्मिया, ग्वाइटर, एनीमिया और फिर नाइट ब्लाइंडनेस। एनीमिया का ना स्पेलिंग देख लीजिएगा, क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं इस पर। तो आंसर इसका क्या होगा? आंसर इसका हो जाएगा ग्वाइटर। जो आयोडीन की कमी होता है उसके चलते आपको ग्वाइटर रोग देखने को मिल जाएगा। एक्चुअली में ग्वाइटर रोग में होता क्या है, आखिर क्यों जो है गला के पास निकल जाता है? गला के पास में थायराइड ग्लैंड होता है, थायराइड ग्लैंड होता है जो कि थायरोक्सिन हार्मोन को सीक्रेट करता है, आप लोगों को पता होगा थायरोक्सिन हार्मोन। तो जब उसको जो है अपना हार्मोन को सीक्रेट करने के लिए आयोडीन की आवश्यकता होती है, तो जब उसको आयोडीन नहीं मिलता है ना तो धीरे धीरे वह स्वेल होने लगता है। तो इसी तरह से जो गला में है तो वह गला जो है आपका सूजने सूजने लगता है, तो इसे बोलते हैं कि उसको ग्वाइटर यानी कि घेंघा रोग हो चुका है। तो इस तरह से कुछ कहानी होता है। हाइपो जो कैल्मिया देखने को मिल रहा है, आ, ये देखिएगा, इसमें ना होता क्या है, जो आपका डाइजेस्टिव ट्रक ट्रैक्ट है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट समझते हैं ना, जो यानी कि छोटी आंत या फिर बड़ी आंत हो गया, तो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है वहाँ खाना वगैरह पचता है, तो उसमें थोड़ा सा स्वेलिंग वगैरह आ जाता है। वो स्वेलिंग कब आता है, जब मान लेते हैं किसी चलते आपको डायरिया वगैरह होता है तो बार बार अगर आपको पता है जाना पड़ता है वॉशरूम, उसके बाद अगर वोमिटिंग वगैरह हो जाता है तो वहाँ पर वो स्वेल कर जाता है। और यह होता है आपको आ, कैल ये आपका होता है पोटेशियम के चलते ना, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो ये पोटेशियम के चलते होने वाला जो है एक डिजीज है, तो हाइपोकैल्मिया एक डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में स्वेलिंग का एक डिजीज है जो कि पोटेशियम की कमी के चलते हो जाता है। स्वेलिंग वगैरह होगा तो यह आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। ग्वाइटर समझा दिया। एनीमिया आप लोग को देखने को मिलता है, ये भी जो है से विटामिन ए की कमी के कारण होता है। और नाइट ब्लाइंडनेस भी जो है से जो है से विटामिन ए की कमी से देखने को मिलता है। नाइट ब्लाइंडनेस जो है साथ ही जीरोथैल्मिया वगैरह देखने को मिलता है, इस जीरोथैल्मिया जे डी आर ओ लिखा जाता है। ये दोनों रोग जो है आई से रिलेटेड डिजीज है ना। तो क्वेश्चन आपको पास्ट में अभी इसे ही पूछा गया है कि ये डिजीज पार्टिकुलर है वह किससे रिलेटेड है ना, ध्यान रखिएगा। आंसर इसका बी हो गया। आंसर तो इसका ग्वाइटर हो गया। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे बात कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे लार्जेस्ट अगर बॉडी में ग्लैंड के बारे में बात करें तो वह लीवर होता है, जिसका वेट 1.5 केजी होता है। स्मॉलेस्ट ग्लैंड आपको पीनियल ग्लैंड होता है, पीनियल ग्लैंड, इसको ध्यान रखिएगा। पीनियल ग्लैंड इसको कभी कभी थर्ड आई के नाम से आप लोग जानते हैं, याद रखिएगा। द थर्ड आई आपसे पूछे कि इसको बोला जाता है तो पीनियल ग्लैंड को ही बोला जाता है। पीनियल ग्लैंड को पिट्यूटरी ग्लैंड से कंफ्यूज मत कीजिएगा। पिट्यूटरी ग्लैंड को आप लोग मास्टर ग्लैंड के नाम से जानते हैं। इसका वेट 0.5 ग्राम होता है ना। चलिए ये सारा आपको ब्रेन में देखने को मिलता है। लीवर तो आपको पता है कहाँ है। चलिए लीवर याद देखिएगा, इसमें बाइल जो सिक्रेट होता है जो कि गॉल ब्लैडर में स्टोर रहता है। सारा चीज़ बता दिया, ध्यान से देख लें। Question 10, which of the following devices is used to measure the direction and speed of the under water objects. यहाँ पे स्पीड और उसका डायरेक्शन जो है से अंडर वाटर बोला गया, यानी कि पानी के अंदर आपको बताना है।
कि जो ऐसे कौन सा डिवाइस है जो किसी चीज़ को लोकेट कर सकता है या उसका स्पीड को पता लगा सकता है। सिलिकॉन डायोड, हाइड्रोमीटर, स्पीडोमीटर या फिर सोनार। ध्यान दीजिएगा स्पीडोमीटर भी ऑप्शन में है ना, ध्यान रखिएगा। तो जो आप लोग ज़मीन पर यूज करते हैं उसको पानी में भी यूज हमेशा नहीं कर सकते हैं। अब बस जो ऐसे वाटर पे नहीं ट्रेवल करेगा ना, यानी कि नहीं चलेगा। सही आंसर इसका सोनार हो गया। सोनार मैं तो यहाँ पे ऐसे लिख दिया हूँ, एग्जाम में आपको ऐसे नहीं लिखेंगे ना, एग्जाम में ज़्यादा चांस रहेगा ऐसे लिखेंगे ताकि आप लोग पकड़ ना सके। अलग अलग तरह का टेक्टिक्स अपनाया जाता है ताकि जो है आप लोग पकड़ ना सके कोई चीज़ को। तो सोनार एग्जाम में हो सकता है ऐसे देखने को मिलेगा। बाकी सोनार मैं इसीलिए लिखा हूँ क्योंकि इसका फुल फॉर्म होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। Again sound navigation and ranging, ध्यान दीजिएगा। ये जो सोनार जो आपको देखने को मिल रहा है यह अल्ट्रासोनिक वेव का यूज करता करता है, अल्ट्रासोनिक का यूज करता है, जिसका फ्रीक्वेंसी 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा होता है ना, आपको पता होगा 20 किलो हर्ट्ज ज़्यादा होता है उसको अल्ट्रासोनिक बोलते हैं, और जो 20 हर्ट्ज से साउंड होता है उससे जो नीचे होता है उसको इंफ्रासोनिक बोलते हैं। उसके बीच में आपका ऑडिएबल रेंज आता है जो कि हम लोग सुनते हैं। क्लियर, आंसर सोनार हो गया। इसी के नाम से आप लोग राडार भी होता है ना, उसको भी बारे में चर्चा करते हैं। एक होता है वर्ड राडार, इसको बोलते हैं radio navigation and ranging. Radio navigation and ranging यहाँ पे जिस तरह से पानी में कार्य कर रहा है ना, उसी तरह से यह जो है से आपको मतलब ज़मीन पर यह काम करता है राडार वगैरह। तो सुने होंगे कि कोई चीज़ ऐसे कोई जहाज़ वगैरह आ रहा है तो उसको हवा हवा में मार देगा, तो वह राडार लगा होता है एक्चुअली में। कुछ भी उसके जो है से मतलब जितना उसका फ्रीक्वेंसी है, जितना उसका रेंज है, उसके अंडर कोई इंटर करता है तो उसको ऑटोमेटिकली जो है वह डिटेक्ट कर लेता है और मिसाइल छोड़ देता है। जैसे कि अमेरिका का थर्ड आप लोग सुने होंगे, इसी पर यह काम करता है। तो राडार यही करता है, कोई चीज़ का स्पीड वगैरह और लोकेशन को पता कर सकता है ज़मीन पर। और इसी तरह का अगर करना होता है पानी में तो वहाँ पर सोनार होता है। और सोनार वगैरह में इसमें आपको वही जो प्रतिध्वनि जो होता है ना, वही यूज किया जाता है, तो इसको ध्यान रखिएगा सोनार वगैरह के बारे में। सिलिकॉन डायोड एक तरह का डायोड होता है, सेमीकंडक्टर डिवाइस है इसमें। और ये जो डायोड होता है यूनिडायरेक्शनल होता है। अगर करंट इधर से पास होगा ना तो उधर से अगर पास कराइएगा तो नहीं होने वाला है करंट। जैसे कि नॉर्मल आप लोग जो कॉपर वायर घर में यूज करते हैं, सबसे ज़्यादा यूज होने वाला कॉपर वायर ही है, तो वो जो वायर आप यूज करते हैं उसमें अगर उलट के भी ऐड किया जाए सर्किट में, चाहे पलट के ऐड करें, करंट पास हो जाएगा। लेकिन डायोड में ऐसा कहानी नहीं होता है, अगर उलट के कर दीजिएगा तो करंट पास ही नहीं होगा। तो इस तरह से कुछ कहानी होता है डायोड का। ये जो हाइड्रोमीटर देखने को मिला होता है, जो वर्ड हाइड्रो होता है ना, हाइड्रो इसका मतलब वाटर होता है, तो इसको याद रखिएगा, कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। तो हाइड्रोमीटर कहने का मतलब होता है यह जो होता है ऐसे रिलेटिव डेंसिटी को मापने के लिए यूज करते हैं, या फिर डेंसिटी, आप लोग पता होगा आर्किमिडीज का प्रिंसिपल वगैरह पढ़े होंगे तो आपसे रिलेटिव डेंसिटी कॉन्सेप्ट पढ़े होंगे, तो वहाँ जो है से आप लोग रिलेटिव डेंसिटी या डेंसिटी का पता करने के लिए हाइड्रोमीटर प्रयोग किया जाता है। इसी से एक मिलता जुलता वर्ड है एक हाइग्रोमीटर, ठीक है ना। तो हाइड्रो और हाइग्रो में अंतर होना चाहिए, पता होना चाहिए। हाइग्रो आप लोग ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए यूज करते हैं, जो कि amount of water vapour present in unit area of the atmosphere होता है, समझ गए। और बाकी स्पीडोमीटर तो आपको पता ही है, डिस्कस कर दिया। सोनार के बारे में जरूर याद रखें।
Question 11, where are protein synthesized in the cell? किसी कोशिका में प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है? सेल वॉल, कोशिका भित्ति, लाइसोसोम्स, लाइसोसोम ही बोले इसको, राइबोसोम, राइबोसोम ही बोला जाए, और क्रोमोप्लास्ट कहाँ पे होता है प्रोटीन? ये इजी क्वेश्चन आपको पता होगा, राइबोसोम्स। तो राइबोसोम्स में प्रोटीन का संश्लेषण होता है। बाकी जो यूकैरियोटिक सेल्स वगैरह आप लोग देखते हैं, यूकैरियोटिक सेल में एक चीज़ होता है R E R, A C R और आर ई आर आप लोग पढ़े होंगे। तो वहाँ पे जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वह राइबोसोम के चलते होता है, तो वहाँ पे जो है प्रोटीन का संश्लेषण होता है यूकैरियोटिक सेल्स में। याद रखिएगा आर ई आर में प्रोटीन का संश्लेषण होता है यूकैरियोटिक सेल्स में, ध्यान रखें। बाकी लाइसोसोम्स को कोशिका का आत्मघाती थैली भी कहा जाता है, क्योंकि कभी-कभी लोग सेल ना अपना भी सेल को जैसे खा जाते हैं। यह जो है सेल को साफ सुथरा रखने काम करते हैं। यहाँ पे जो टूटा फूटा जो सेल वगैरह हो जाता है, ओके, उसको जो है साफ सुथरा करते हैं। सेल वॉल जो होता है क्या होता है, जैसा कि नाम है, क्या सेल के चारों ओर जो मतलब मेम्ब्रेन होता है उसको सेल वॉल नाम दे दें? जी नहीं, गलत हो जाएगा। सेल के चारों ध्यान दीजिएगा, मान लेते हैं कि अगर यह सेल है तो इसका चारों अगर मेम्ब्रेन, अगर मान लेते हैं कोई मेम्ब्रेन है तो इसको आप लोग सेल के चारों ओर को प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं या फिर सेल मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं, उसको सेल वॉल नहीं कहते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर भी एक जो है से रिजिड टाइप का मेम्ब्रेन होता है, उसको आप लोग सेल वॉल के नाम से जानते हैं। दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सेल के चारों ओर का जो आवरण होता है उसको सेल वॉल नहीं बोल देना है, ओके। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के चारों ओर जो होगा उसको सेल वॉल बोलते हैं। ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है जिसको आप लोग सेल मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं, यही जो है सेल को ऐसे ढक के रहता है। यह एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के जैसा कार्य करता है, आपको पता होगा। ऑक्सीजन को जाने तो देता है अंदर में और कार्बन डाइऑक्साइड को आने देता है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड को नहीं जाने देगा अंदर में, ठीक है। तीसरा कुछ कहानी इसका होता है। आंसर तो सी हो गया। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ, ध्यान सुनिएगा। ये जो सेल वॉल है सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल में पाया जाता है, एनिमल सेल में यह एब्सेंट होता है। क्रोमोप्लास्ट आप लोग देखिए जो एक तरह का प्लेस्टिड्स है, और ये जो है प्लेस्टिड जो कि ग्रीन कलर का नहीं होता है, अलग कलर का देखने को मिलेगा। वह सारे प्लेस्टिड को आप लोग क्रोमोप्लास्ट के नाम से जानते हैं। अब ये जो प्लेस्टिड मैं बताया, ये जो प्लेस्टिड्स होते हैं ये सिर्फ और सिर्फ प्लांट, प्लांट सेल में पाए जाते हैं, एनिमल सेल में यह नहीं पाए जाते हैं। इसको ध्यान रखिए, क्योंकि हम लोग को फोटोसिंथेसिस करने की क्या आवश्यकता है, प्लांट को तो लगा ही दिए हैं भाई, उन लोग अपना काम करेगा, हम लोग अपना काम करते हैं। तो आंसर इसका सी हो गया, ध्यान रखें। एनिमल सेल में प्लास्टिड्स नहीं होता है। Water kept in an earthen pot becomes cool in summer due to the phenomenon of, ये भी क्लास 9 से क्वेश्चन है, चैप्टर 1। तो जो वाटर रखते हैं आप लोग घड़ा वगैरह में, अर्थन पॉट यानी कि पीचर आप लोग बोल सकते हैं, घड़ा को अंग्रेजी में पीचर बोला जाता है ना, P I T C H E R. तो जो पीचर में जो रखा जाता है पानी, तो वह ठंडा आखिर क्यों रहता है, किस फेनोमेनन के चलते रहता है? ओस्मोसिस, डिफ्यूजन, ट्रांसपीरेशन या फिर इवेपोरेशन। ये जो होता है ये होता है इवेपोरेशन। तो बहुत सारा क्वेश्चन आप लोग को क्लास 9 के जो टेक्स्ट बुक है चैप्टर 1, तो उसमें देखने को मिलेगा। उसमें हम लोग को जब पसीना आता है तो जो हम लोग कॉटन क्लोथ पहनते हैं तो हम लोग को ठंडा क्यों महसूस होता है, पेट्रोल हाथ पर डालते हैं तो कुछ एकदम ठंडा क्यों महसूस होने लगता है, इस सब का कुछ कुछ रीजन है जिसको कि इवेपोरेशन के नाम से जानते हैं। ये इवेपोरेशन प्रोसेस आखिर कैसे जो है घड़ा का पानी को ठंडा रखता है, आइए समझाते हैं इसको। मान लेते हैं कि ये कोई अर्थन पॉट है, क्या है, कोई एक अर्थन पॉट है, उतना चलिए अच्छा बनाते हैं अर्थन पॉट।
चलिए मान लेते हैं कि ये एक घड़ा है, ठीक है, ये एक सुराही है, इसमें जैसे पानी रखा हुआ है, गर्मी के दिन में रखा हुआ है, तो पानी आप लोग रख दिए, ओके। तो ये जो होगा क्या कि इसमें जो होता है ऐसे घड़ा में स्मॉल पोर्स होता है, जिससे होकर पानी जो होता है ऐसे आउटर सरफेस पे जो है थोड़ा थोड़ा रिश्ता है, यहाँ पे आता है, ठीक है, सीप करता है। तो जब इसका पानी जो है आउटर सरफेस पे आया, ध्यान समझिएगा, तो बाहर में तो हीट काफ़ी ज़्यादा है, अब यह हीट को लेकर ध्यान दीजिए, ये पानी जो है हीट को लेकर यह इवेपोरेट हो जाता है, यानी कि उड़ जाता है। तो यहाँ का जो सराउंडिंग का जो टेम्परेचर था, यानी कि जो हीट था, वह इस पानी को भाप बनाने में यूज हो गया। तो यहाँ तो सराउंडिंग कूल हो गया ना जी, तो सराउंडिंग धीरे धीरे कूल हो गया, तो जब आसपास कूल है तो धीरे धीरे यह जो ठंडक है से घड़ा भी पहुँच जाता है और ये पानी धीरे धीरे ठंडा हो जाता है। तो यही रीज़न इसका सारा जितना फिनोमेना आप लोग पढ़िएगा कि जो कॉटन क्लोथ है ठंडा क्यों देता है, पेट्रोल वगैरह जो हाथ पर लेते हैं तो ठंडा क्यों महसूस होने लगता है, सारा का रीज़न यही है कि जो सराउंडिंग टेम्परेचर है यानी कि हीट है वह इसको वेपर बनाने में यूज हो जाता है, तो वहाँ का सराउंडिंग कूल हो जाता है, that's why we feel cool, समझ गए। तो इसको ध्यान रखें, ये होता है इवेपोरेशन प्रोसेस, बहुत ही एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस इवेपोरेशन है। इवेपोरेशन और बॉइलिंग में थोड़ा सा अंतर मैं बताता हूँ। बॉइलिंग जैसे वाटर के बारे में बात कीजिएगा, फिलहाल एक लिक्विड है, तो वाटर का टेम्परेचर क्या होता है, मतलब बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, 100 डिग्री सेल्सियस। तो अगर 100 डिग्री सेल्सियस से अगर कोई चीज़ कम है यानी कि लो है उसे कम, तब इस प्रोसेस को इवेपोरेशन बोलते हैं। बाकी 100 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया तो उसको बॉइलिंग बोल देंगे। तो कोई भी ऐसा लिक्विड जिसका ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है, आप लोग बोल सकते हैं कन्वर्ट हो जाता है लिक्विड से गैस में या अपना वेपर स्टेट में, हीट मिलने पर बिलो इट्स बॉइलिंग पॉइंट, यानी कि बिना इसका बॉइलिंग पॉइंट पहुंचे, तब इसको जैसे इवेपोरेशन कहा जाता है। और जितना भी प्रोसेस आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, ये सब जो इवेपोरेशन, ट्रांसपिरेशन, ये सब फिजिकल जो है चेंज के एग्जांपल में है ना, ट्रांसपिरेशन और इवेपोरेशन फिजिकल चेंज वगैरह में आता है। डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस के बारे में चर्चा कर लेते हैं, ये भी दो इंपॉर्टेंट टर्म्स है, बहुत दिन से मैं डिस्कस इसको नहीं किया था, आज इसको चर्चा करते हैं। ट्रांसपिरेशन को देखते हैं, इरेज करता हूँ ना। ट्रांसपिरेशन क्या होता है, जैसे कि ट्रांसपिरेशन होता है जो एक्स्ट्रा लॉस होता है ना वाटर का, सारे टर्म्स इंपॉर्टेंट है आपके लिए, थोड़ा सा टाइम तो लग रहा है बट ये टर्म्स इंपॉर्टेंट है। ट्रांसपिरेशन प्रोसेस में क्या होता है कि पौधों से जो पानी का जो उत्सर्जन एक तरह से बोल सकते हैं, यानी कि जो पानी जो है पौधा जो है उत्सर्जन कर देता है उसको ट्रांसपिरेशन बोलते हैं, यानी कि लॉस जो होता है वाटर का उसको बोला जाता है। जब पत्ता मान लेते हैं कोई पत्ता है, ठीक है, कोई मान लेते हैं कि पत्ता है, तो इस पत्ता में देखिएगा कि जो है ग्रीन होता है, तो इस पर जब सनलाइट पड़ेगा तो इसका तो वाटर तो ऐसे निकलेगा धीरे धीरे ना, इसका वाटर जो है ऐसे बाहर निकलेगा, तो इसी प्रोसेस को ट्रांसपिरेशन के नाम से जानते हैं। डिफ्यूजन एक प्रोसेस होता है जिसमें क्या होता है, कोई अगर लिक्विड या गैस वगैरह होता है वह जो है अपने आप जब मिक्स कर जाता है तो उस प्रोसेस को डिफ्यूजन कहा जाता है। ओस्मोसिस में कोई एक सॉल्वेंट पार्टिकल जो होता है से जो जो ऐसे सॉल्यूशन की तरफ जो है मूव करता है तो उसको आप लोग ओस्मोसिस के नाम से जानते हैं, आप लोग इसको याद रख सकते हैं। डिफ्यूजन फेनोमेनन में अगर मैं चर्चा करूं तो इसमें कौन कौन आते हैं, जैसे कि अगर यहाँ पे बात करें तो जैसे कोई खाना का खुशबू है, खाना बहुत टेस्टी बन रहा है, ओके, चिकन वगैरह बन रहा है तो पूरा गंध आ रहा है मस्त, क्या अच्छा चिकन बन रहा है, तो वह डिफ्यूजन चलते आ रहा है, ओके, उसका पार्टिकल जो है एयर में आया और एयर एक लिक्विड गैस है तो वहाँ से उसका पार्टिकल मिस कर गया, आपके थ्रू यहाँ से पहुँच गया। तो यही होता है आपका जो हाई कंसंट्रेशन से जो है से लो सॉरी हाई या हाई कंसंट्रेशन से ये जैसे लो कंसंट्रेशन में आप पहुँच जाता है डिफ्यूजन में। बाकी ओस्मोसिस के कुछ एक एग्जांपल बताएं तो जैसे एक बहुत फेमस एग्जांपल है डेड बॉडी का। तो जब कोई बॉडी डेड हो जाता है पानी में तो वहाँ से उसका देखिएगा बॉडी पूरा फूल जाता है, तो वह पानी पीने की वजह से नहीं होता है, उसका जो बॉडी है वह सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जैसा कार्य करता है, जिसके चलते जो वाटर होता है उसका बॉडी एब्जॉर्ब कर लेता है और आपको पूरा एकदम फूला हुआ लगता है। तो ये सब कुछ एग्जाम्पल थे ओस्मोसिस और डिफ्यूजन के। आंसर इसका डी हो गया, अच्छे से समझा दिया सब कुछ, ध्यान रखिएगा। Which energy conversion takes place during photosynthesis? Photosynthesis एक प्रक्रिया में बोला जा रहा है कि किस ऊर्जा का रूपांतरण किस ऊर्जा में होता है। तो पहले तो देख लीजिएगा कि ऊर्जा आखिर आ कहाँ से रहा है, सन से, तो सोलर एनर्जी है तो प्रकाश ऊर्जा है। तो बाकी अगर इधर उधर कोई दिया होगा ना तो सब ऑप्शन को तो ऐसे ही काट लिया जाए, इनमें से कोई नहीं तो प्रकाश है तो देख लेते हैं, तो आंसर नहीं है, बाकी वहाँ देख लीजिए ध्यान से, रासायनिक ऊर्जा नहीं होगा। आंसर आपको ऐसे ही मिल गया, तो थोड़ा सा दिमाग लगा के ऑप्शन को एलिमिनेट भी कर लेना है। प्रकाश ऊर्जा जो है सर रासायनिक ऊर्जा में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाता है जब लाइट उस पर पड़ता है। जब आपको पता होगा फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में क्या होता है, यहाँ से जब लाइट उसको मिलता है तो सनलाइट और कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, प्लस में एच टू ओ लेता है। सनलाइट वगैरह के प्रेजेंस में, सनलाइट और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में हम लोग फूड बनाता है, जिसको आप लोग ग्लूकोज यानी कि सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स का नाम से जानते हैं, और प्लस में साथ में ऑक्सीजन में गैस भी रिलीज होता है और प्लस एनर्जी वगैरह यहाँ पे निकलता है। तो ये सारा कहानी है से इसका है फोटोसिंथेसिस का, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो इसमें यही होता है, उन लोग का फूड बनाने का प्रोसेस होता है। तो एक तरह ग्लूकोज बनाना, तो ग्लूकोज जो है एक तरह का इसमें केमिकल एनर्जी है, तो के, जो लाइट एनर्जी हुआ केमिकल एनर्जी में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाता है। बाद में ग्लूकोज आप लोग खाइएगा तो आपको एनर्जी मिल जाएगा, तो उसको बोलते हैं आप लोग केमिकल एनर्जी। ओके, जैसे बैटरी वगैरह है तो उसमें भी केमिकल एनर्जी स्टोर रहता है, ये सब पढ़े होंगे आप लोग। आंसर इसका क्या हो गया, आंसर इसका सी हो गया, ध्यान रखिएगा। बाकी क्वेश्चन और पूछते हैं, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया सबसे ज़्यादा जो है किस लाइट में होता है? तो प्रकाश संश्लेषण की जो दर होता है वह रेड लाइट में सबसे ज़्यादा होता है और ग्रीन लाइट में सबसे कम होता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। एक और क्वेश्चन बता देता हूँ कि जो ऑक्सीजन मिलता है फोटोसिंथेसिस के ड्यूरिंग, जो इसको बोला जा रहा है कि जो ऑक्सीजन रिलीज होता है वह कहाँ से आता है, तो यह वाटर से आता है ना, पानी से, इसको याद रखें। Who invented smallpox vaccine? Smallpox vaccine का आविष्कार किसने किया था, यानी कि चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया? बहुत ही एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साथ ही साथ कुछ और भी चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। John Salk, Salk, Edward Jenner, Waldemar मोर्डेकई हैपकिन और चार्ल्स डार्विन। कौन है इसके आविष्कारक? आंसर पता होगा, इसका आंसर हो गया आपका एडवर्ड जेनर ना। तो एडवर्ड जेनर जो है से इसका आविष्कार किए हैं, इसके बारे में याद रखिएगा। जो स्मॉल पॉक्स का वैक्सीन है। बाकी जॉन साल्क जो है से पोलियो का वैक्सीन का आविष्कार किए हैं। जो जॉन साल्क है पोलियो का वैक्सीन का आविष्कार किए हैं। और ये पर्सन जो देखने को मिल रहे हैं वेल्डमार मोर्डेकई हैपकिन, वे जो है से कोलेरा का जो है से वैक्सीन इन्वेंट किए थे। कोलेरा समझते हैं ना, एक तरह का हैजा होता है, बैक्टीरियल डिजीज है, तो इसका आविष्कार किए थे। और रेबीज के टीके का आविष्कार आप लोग लू, लुई पास्चर के द्वारा किया गया था। जैसे कुत्ता वगैरह या बिल्ली वगैरह काटा जाता है और रेबीज वगैरह हो जाता है, तो उसका टीके का आविष्कार लुई पास्चर के द्वारा किया गया था। इसके बारे में आप लोग आइडिया जरूर रखना है। करेक्ट आंसर हो गया एडवर्ड जेनर। बाकी चार्ल्स डार्विन को आप लोग फादर ऑफ इवोल्यूशन के नाम से जानते हैं और इनका एक इंपॉर्टेंट बुक है जिसका नाम है ओरिजिन ऑफ स्पेसीज, इसको याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछे गए हैं ना पास्ट में, चार्ल्स डार्विन। बाकी फादर ऑफ जेनेटिक्स आप लोग को ग्रेगर जॉन मेंडल को बोलते हैं, आनुवांशिकी के पिता। और वो जो है से अपना एक्सपेरिमेंट मटर यानी कि पी के पौधे पर किए थे और jharkhand जो है से मटर के उत्पादन में दूसरा स्थान पे है। Which of the following substance, substances होना चाहिए, which of the following substances is heated to get plaster of Paris. Class 10 से क्वेश्चन है, चैप्टर नंबर सेकंड से। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आप लोग ये ना बोले ना, <laughs> ये क्वेश्चन का कल आया था कि सर आप जो क्वेश्चन ये सब तैयार कर रहे हैं किस बेसिस पर तैयार कर रहे हैं, जबकि मैं बहुत सारा क्वेश्चन ना आप लोग का प्रीवियस ईयर डाल चुका हूँ। तो फिर आपको तो क्वेश्चन इस तरह से पूछना ही नहीं चाहिए किस बेसिस पर तैयार कर रहा हूँ। अब क्या क्वेश्चन जो है ऐसे हिंदी भाषा ज्ञान और इंग्लिश भाषा ज्ञान दे दिए हैं, तो इसका सिलेबस आपको क्या लगता है मैं कैसे तैयार करता हूँ? सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को खंगालता हूँ कि किस तरह से क्वेश्चन बन सकता है, तब तो मैं जाकर देता हूँ, ऐसे आके थोड़ी ना पढ़ा रहा हूँ। <laughs> आके आप पढ़ाऊंगा तो ऐसे थोड़ी ना पसंद आ जाएगा आप लोग को। तो चलिए क्वेश्चन में आते हैं। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है से कब आप प्राप्त करते हैं? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला होता है, तो उस तरह से क्वेश्चन आप लोग ना मत पूछा कीजिए, ठीक है। जो दे रहा हूँ कम से कम पाँच एक दो चैप्टर पेपर वगैरह लगाइए, आपको पता चल जाएगा। और मैं तो ऑलरेडी आपको बोल चुका हूँ कि आपके एग्जाम को एनालाइज करके ही मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ, फालतू चीज़ प्रोवाइड करने के क्या हो सकता है। जेपीएससी के क्वेश्चन में उठा कर नहीं डालने लगता हूँ, हाँ, लेकिन जेपीएससी वे सारे क्वेश्चन जो जनरल लेवल का है वो भी डाला जा सकता है, वो क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है। आईएएस वगैरह कुछ क्वेश्चन उठा कर डाल देगा नॉर्मल लेवल का, कि आईएएस में सारा टॉपिक क्वेश्चन पूछा जाता है? जी नहीं, बहुत ईजी क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रीवियस उठा के देखिए आप लोग। एक होता है calcium sulphate C S O four two H two, calcium sulphate dihydrate. तो इसको जब हीट किया जाता है ना, इसका नाम जिप्सम है, तो यहाँ पे प्लास्टर ऑफ पेरिस मिल जाता है जिसका फार्मूला सी एस ओ फोर और हाफ एच टू होता है। इसके साथ अगर बात किया जाए तो three by two H two O जो होता है, यह जो वाटर जो है से रिलीज भी हो जाता है। यह एक रिवर्जिबल रिएक्शन भी हो जाता है। अगर इसका प्रोसेस को रिवर्स किया जाए, यानी कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट को अगेन वाटर के साथ अगर रिएक्ट कराया जाएगा तो वह जो है जिप्सम बन जाता है। जैसे किसी का हाथ वगैरह फ्रैक्चर कर गया तो वहाँ पे उसको प्लास्टर ऑफ पेरिस किया लगाया जाता है और प्लास्टर ऑफ पेरिस में जब उसको वाटर में मिक्स किया जाता है तो यही जिप्सम जो है कठोर पदार्थ बन जाता है, ध्यान रखिएगा ना। चलिए तो आंसर इसका जिप्सम हो गया। बाकी सीमेंट वगैरह जो होता है उसमें सीमेंट वगैरह हम देखिएगा वो जिप्सम मौजूद होता है, क्योंकि प्लास्टर ऑफ पेरिस रहता है तो तुरंत जम जाता है। उसको आप लोग जो है लगाते के साथ देखे होंगे जो सीमेंट होता है उसको कुछ समय तक रख सकते हैं, लेकिन प्लास्टर ऑफ पेरिस ज़्यादा समय तक आप लोग नहीं रख सकते हैं। कुछ ही मिनटों के अंदर आपको अगर जहाँ पे आपको लगाना है हड्डी को स्थिर करके आप लोग लगा सकते हैं, अगर नहीं लगेगा तो वह जम जाने वाला, फिर बर्बाद हो जाता है वो कहानी उसका। लेकिन जो ऐसे जिप्सम ऐसा कहानी नहीं है, इसलिए सीमेंट वगैरह में जिप्सम मौजूद होता है तो जल्दी नहीं जमता है। बाकी सारे ऑप्शन को क्लियर करता हूँ तो आंसर इसका जिप्सम हो गया, ध्यान रखिएगा। जिप्सम और प्लास्टर ऑफ पेरिस दोनों का फॉर्मूला भी याद रखें क्योंकि पास्ट में इसे पूछा गया है। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट बोला जाता है, हाफ को हेम बोलते हैं, दो को डाई बोला जाता है, तीन को ट्राई, फोर को टेट्रा, पाँच को पेंटा, सिक्स को हेक्सा, सेवन को हेप्टा, एट को ओक्टा, नाइन को नोना, टेन को डेका। तो ये सब कुछ याद रख सकते हैं। अब चलते हैं बाकी सारे ऑप्शंस को क्लियर करता हूँ। आंसर सी हो गया। बेकिंग सोडा का फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है N A C O three, sodium hydrogen carbonate बोलिए या फिर हाइड्रोजन बाइकार्बोनेट बोलिए, दोनों सेम चीज़ है। वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला होता है N A two C O three ten H two O, इसका ये फॉर्मूला हो गया। सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट इसको बोला जाता है। अब मैं टेन तक बताया था ना, तो डेका इसलिए बताया था टेन तक क्योंकि टेन मतलब डेका होता है। कभी कभी इसका केमिकल नहीं पूछते हैं या फिर फार्मूला भी कभी कभी पूछ सकते हैं, खासकर सीजीएल वालों के लिए, तो, तो आपका हाई लेवल का एग्जाम है, इसको याद रखिएगा। बाकी एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन बताता हूँ, जो N H C O three वगैरह है, इसका आप लोग दो जगह यूज कर सकते हैं। सोडियम हाइड्रोकार्बोनेट पहला आपका यूज मैं बता दिया कि आप लोग जो है जो फायर एक्सटिंग्विशर होता है यानी कि आग बुझाने वाला यंत्र, उसमें यूज कर सकते हैं। दूसरा जगह इसको एंटासिड के जैसा भी यूज किया जाता है। एंटासिड समझते हैं ना, जब पेट में ज़्यादा अम्ल वगैरह की मात्रा हो जाता है तब जाके इसको यूज कर सकते हैं, क्योंकि यह बेसिक नेचर का होता है ना, तो इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। बाकी फायर एक्सटिंग्विशर के लिए आप लोग कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी यूज कर सकते हैं और कार्बन टेट्राक्लोराइड यानी कि सी सी एल फोर भी यूज कर सकते हैं। और ये एक्चुअली में होता क्या है ना कि एन ए सी ओ थ्री जो सोडा, जो, जो सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर है उसमें इसके साथ H two S O four use होता है और वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही रिलीज होता है। और जब एन एच सी ओ थ्री के साथ सल्फ्यूरिक एसिड रिएक्ट करता है, जिसको जो कि किंग ऑफ एसिड भी है, तो वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जैसे ऑक्सीजन को फ्लो को रोक देता है। और जब ऑक्सीजन को फ्लो रुक जाएगा तो आग तो ऑटोमेटिकली बुझना है, क्योंकि जलने के लिए कौन सा गैस चाहिए, ऑक्सीजन। चलिए सारा चीज़ हो चुका है। और एक चीज़ और, घबराइए नहीं, घबराइए नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। एन एच सी ओ थ्री को हीट अगर किया जाएगा ना तो ये N A two C O three बन जाएगा ना, इसको ध्यान रखिएगा, सोडियम कार्बोनेट बन जाता है।
Night blindness is cause due to the deficiency of, अब बताइए क्वेश्चन बहुत ईजी है। यह विटामिन ए की कमी के चलते होता है, जिसको आप लोग रेटिनॉल के नाम से जानते हैं। विटामिन बी वन को थायमिन के नाम से जानते हैं। विटामिन सी आपको एस्कॉर्बिक एसिड होता है। विटामिन डी आपका कैल्सीफेरोल, विटामिन ई है आपका टो, टोकोफेरोल हो जाता है, और विटामिन के आपका फिलोक्यूनिन हो जाता है। तो कुछ साइंटिफिक नेम आप लोग याद रख सकते हैं। आंसर इसका विटामिन ए होगा। गाजर वगैरह खाइए, गाजर में बहुत ज़्यादा विटामिन ए पाया जाता है। ओके, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स वगैरह खा सकते हैं। बाकी अगर मछली वगैरह खाते हैं तो वेल एंड गुड, खाइए, खाते रहिए, विटामिन ए की मात्रा मिलता रहेगा। जीरोथैल्मिया वगैरह डिजीज, ये भी जो है से आपको आँख का ही डिजीज है, इसको याद रखिएगा। रतौंधी भी आँख का ही डिजीज है ना। Who discovered electron, बहुत ईजी क्वेश्चन है। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन के द्वारा किया गया था, इसके बारे में आप लोग आइडिया जरूर रखें। यह किए थे अठारह सौ सत्तानवे में किए थे। चलिए, ये सब एटॉमिक मॉडल वगैरह भी दिए थे, रदरफोर्ड वगैरह मॉडल वगैरह, नील बोर्स भी पढ़े होंगे। प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन हो गया, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोज किसने किया, क्वेश्चन बताइए जरा। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोज किसने किया? जे जे थॉम्सन इलेक्ट्रॉन की खोज किए थे ना, इसको याद रखिएगा। इलेक्ट्रॉन एक निगेटिवली चार्ज पार्टिकल है ना, इसको याद रखिएगा। इसमें जो चार्ज होता है one point six into ten to power minus nineteen coulomb होता है। इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है? One point six into ten to power minus nineteen coulomb, बस इतना होता है। अगर पॉसिबल हो तो माइनस साइन भी लगाया जा सकता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक निगेटिवली चार्ज पार्टिकल है। क्वेश्चन अब सेवनटीन वन नाइनटीन कैसे हो गया, कुछ गड़बड़ हुआ है। Which of the following is not a renewable form of energy, बोला जा रहा है कि इनमें से कौन जो है नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है। Wave energy, thermal power plant में जो एनर्जी होता है सो, जियो थर्मल एनर्जी या फिर टाइडल एनर्जी। तो कौन जो है से नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है। नवीकरणीय का मतलब क्या होता है? नवीकरणीय का मतलब होता है जिसको नवा, अरे सॉरी <laughs> जिसको नया नहीं किया जा सके, ठीक है। ऐसे नौ मतलब ही नया ही होता है, सुना है ना कि नौ, नौ मतलब ही नया, तो जिसको नया नहीं किया जा सकता है उसको बोला जाता है नवीकरणीय। तो ये जो है से जो थर्मल पावर प्लांट आप लोग देखे हैं वहाँ पे यूज होता है आपको न, जो किसका कैसे किसका यूज करते हैं। सबसे पहले पानी होता है, उसको कोयला जलाते हैं आप लोग, उसका हीट मतलब यहाँ पे गर्म होता है पानी, उसके बाद यहाँ पे जो वेपर निकलता है वहाँ से टरबाइन घूमता है, तो ये आपका हो जाता है थर्मल पावर प्लांट। ओके, तो ये सोच कहानी होता है। थर्मल का मतलब हीट होता है ना, इसको याद रख सकते हैं। जैसे जियो थर्मल है तो जियो मतलब क्या होता है, पृथ्वी, और थर्मल मतलब हीट। तो पृथ्वी के जो हीट के चलते जो एनर्जी रिलीज होता है उसको जियो थर्मल के एनर्जी के नाम से जानते हैं। जैसे कि हजारीबाग में कौन सा है, हजारीबाग में आपका सूरज कुंड है, जिसका टेम्परेचर कितना है, सतासी पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस। तो उससे क्या होगा, जो गर्म पानी है उसका यूज करके आप लोग क्या कर सकते हैं, पानी उबलेगा, तो पानी उबलेगा तो उसको आप लोग टरबाइन घुमा लीजिए तो आपका काम हो जाएगा। बाकी टाइड्स आपको पता होगा, टाइड्स क्यों होता है, चंद्रमा जो है सूर्य के चारों ओर घूम रही है, ठीक है, लगभग 27.3 दिन का इसका समय लगता है, लगभग एक महीना के आसपास बोल सकते हैं। तो उतना दिन में एक चक्कर लगा लेता है। तो होता क्या है कि ब्रह्मांड के कितना भी कोई भी ऑब्जेक्ट हो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, जैसे कि मैं भी आपको अट्रैक्ट कर रहा हूँ, आप भी मुझको अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो हर कोई एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहा है। तो ये जो फोर्स जिसे अट्रैक्ट करता है वह होता है G M M by R square. तो दोनों के फोर्स जब लगता है तो बताइए, तो अर्थ तो अट्रैक्ट वगैरह तो होगा नहीं, तो अर्थ जब अट्रैक्ट वगैरह नहीं होगा तो इसका जो लिक्विड सरफेस है यानी कि जो वाटर है वह जैसे ऊपर उठने लगता है। तो इसी को आप लोग यूज कर सकते हैं, हार्नेस कर लेते हैं एनर्जी बनाने के लिए। तो इसको आप लोग geothermal energy sorry tidal energy के नाम से जानते हैं। समझ गए होंगे सारा चीज़, वेव वगैरह तो अलग तरह से आप लोग बना सकते हैं। तो ये होता है रिन्यूएबल और non renewable sources of energy. बाकी सोलर एनर्जी कैसा एनर्जी है, यह एक रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी है, इसको आप लोग बार बार यूज कर सकते हैं। आंसर इसका बी हो गया। थर्मल पावर प्लांट ना, इसको याद रखिएगा। बाकी अगर जो न्यूक्लियर पावर प्लांट वगैरह है और जो आप लोग यूज करते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट, वहाँ पे न्यूक्लियर ना आप लोग फिजन का यूज करते हैं, F I double S I O N. Fission मतलब यहाँ पे विखंडन होता है ना, सनलाइट नहीं यूज कर सकते हैं वहाँ पे, जो सन होता है उसमें सनलाइट होता है जो कि एक अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन होता है। The persistent use of C F Cs causes which of the following threats. बोला जा रहा है कि आप लोग परसिस्टेंट यानी कि लगातार यूज कर रहे हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन वगैरह का, तो कौन सा आपको नुकसान हो सकता है, कौन सा खतरा उत्पन्न हो सकता है? Soil degradation, water pollution, ozone layer depletion या फिर नन ऑफ this. इसका सही आंसर सी होगा ना, या देखिएगा ओजोन लेयर डिप्लीशन हो जाता है अगर ज़्यादा क्लोरोफ्लोरोकार्बन वगैरह आप लोग यूज करते हैं तब। जैसे कि मैं पहले भी आपको एक बार बताया था कि जो स्पाइस जेट वगैरह होते हैं, जो मतलब जेट वगैरह जो होता है, ठीक है, अलग तरह का विमान वगैरह, तो उसमें सल्फर डाइऑक्साइड वगैरह जो है से रिलीज होता है। कोई क्वेश्चन में शायद मतलब कोई लेक्चर में लिया था, हो सकता है प्रीवियस जो साइंस का लेक्चर था उसमें होगा या उससे पहले वाला में होगा, तो वो सब सल्फर डाइऑक्साइड गैस जो है रिलीज करता है, तो जो कि ओजोन लेयर को डिप्लीट करने का काम करता है। ओके, तो इसके बारे में आइडिया जरूर रखें। ओजोन का फार्मूला ना ओ थ्री होता है, ओके, ऑक्सीजन का थ्री मॉलिक्यूल एटम होता है इसमें, वैसा एक मॉलिक्यूल है, याद रख सकते हैं। बाकी ओजोन दिवस आप लोग सोलह सितंबर को मनाते हैं ना, अभी आ रहा है, देखते हैं इस पर बहुत हो हल्ला होगा इन्वायरमेंट को लेकर, देखिएगा अभी सोलह सितंबर आने वाला है, देखिएगा कितना हो हल्ला होता है ओजोन को लेकर, तो इसको याद रख सकते हैं। बाकी एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल भी होता है जो कि ओजोन से ही रिलेटेड है ना, ओजोन लेयर का कंजर्वेशन से है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल एक जगह है कनाडा में। बाकी सॉइल डिग्रेडेशन, बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर वगैरह यूज कर देंगे तो सॉइल का डिग्रेडेशन हो जाता है, वाटर पोल्यूशन बहुत कारण से हो सकता है। चलिए, तो यही आज सर ट्वेंटी क्वेश्चन थे, लेकिन आपके साथ धोखा हुआ है यहाँ पे ट्वेंटी का मैं नाइन्टी क्वेश्चन दिया हूँ, टाइपिंग मिस्टेक हो गया होगा उसको, तो नाइन्टी क्वेश्चन बना, ट्वेंटी क्वेश्चन तो लिया था बट एक छूट गया होगा। तो यही क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का था जो कि एक्साइज का था। तो लेक्चर कैसा लगा आप लोग फीडबैक जरूर दीजिए, अपेक्षित है आपसे, और लेक्चर को आगे जरूर बढ़ाना है। सोसाइटी में एजुकेशन और मोटिवेशन आगे बढ़ते रहना चाहिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much. Vande Bharatam, जय हिंद।